मूवी की स्टार्टिंग में हम जंगल के बीच बने फार्म हाउस को देखते हैं, जहां तीन दोस्त हुमने आये थे, जिनमें जैसिका केलब और टेरेसा थी, जो की बगल में तालाब के पास मजे कर रहे थे, लेकिन वहां बस दो ही दोस्त थे, दूसरी तरफ जैसिका की तब खराब थी, और टेरेसा कुछ देर बाद जैसिका से मिलने अंदर रूम में आती है, पर जैसिका कुछ बोल नहीं रही थी, टेरेसा तब उसके साथ बैठकर किताब पढ़ने लगी, लेकिन तभी जैसिका बिना किताब को देखे डैमोनिक आवाज में किताब पढ़ने लग टेरेसा तब जैसिका से डर जाती है, जैसिका अचानक से पोजेस हो चुकी थी, और वो अचानक उल्तिया करने लगी, उसकी आखों में खून समा गया, और वो टेरेसा को बेरहमी से मार दालती है, और फिर बाद में जील के पास जाकर केलिब का सर धर से अलग कर देती है, जिसके बाद हमें एक दिन पहले का सीन दिखाया जाता है, जहां से ये सब शुरू हुआ था, जहां लॉस एंजलिस में एक पुरानी सी बिल्डिन को हम देखते हैं, जहां लेडी टैटू आर्टिस्ट, एली अपने तीन बच्चों के साथ अपने पती को छोड़कर अकेले इस अपार्टमेंट में रहा करती थी, जिसमें बेटा डैनी उसके बहन ब्रेजट और सबसे छोटी बेटी केसी थी, रात में एली की सिस्टर बैथ उसे मिलने आती है, जहां बेट के बारे में बताया जाता है कि वो एक कॉंसर्ट सिंगा है और वो प्रेगनेंट है, जिस कारण वो काफी परिशान थी, बेट सभी बच्चों के लिए गिफ्ट लाए थी, जिसके बाद एली अपनी बहन से बात करने के लिए, बहाने से बच्चों को पिज़्जा लेने के लिए बाहर भेज देती है, जब बेट को एली और उसके पती के अलग होने के बारे में पता चला, तब उसने दुख जाहिर किया, उससे तब कहा कि तुमने मुझे क्यों नहीं बताया, तब एली ने बताया कि मैंने तुम्हें कॉल किया था, और तुम ज्यादा ही विजी थी, तुम मुझे इग्नोर कर रही थी, जिस कारण बैथ अपने इसे व्यवहार के लिए एली से माफी मानती है, और वो शर्मिन्दा थी, इसी के बाद जब तीनों बच्चे पिज्जा लेकर आ रहे थे तभी अचानक एक भूकम आता है, जिसमें कार पारकिंग एरिया में क्रेक्स आ जाती है, उपर एली और बैथ दोनों इससे डर जाते हैं, लेकिन तीनों बच्चों की भी नीचे हालत खराब थी, और वो नीचे जमीन पर बैख जाते हैं, लेकिन कुछ देर बाद सब शान्थ हो जाता है, भूकम की वजह से पारकिंग एरिया के अंदर एक छेद बन चुका था, जिसमें डैनी घुस जाता है, जहां उससे कई सारी किताबे दिखाई देती है, और कुछ तीन सीडीज भी मिलती है, उसे एक फोटो भी दिखती है, जिसमें तीन प्रीस्ट थे, साथ ही उसे वहां एक सील्ट कब्र भी दिखाई देती है, जिसके हर तरफ क्रोस लगके थे, जो कि किसी शैतानी ताकत को रोके हुए थे, कब्र में एक छेट था, जिसमें डैनी हाग डालकर एक चीज को बाहर निकालता है, डैनी जैसे ही उस चीज के उपर से कपड़ा हटाता है, तब काफी सारे कीले उस पर से उठ जाते हैं, और ये कुछ और नहीं बलकी इविल डैथ की किताब थी, जिसे यहाँ छुपा के रखा गया था, लेकिन डैनी यही नहीं रुखता, किताब को और तीनों सीडियो को वो अपने साथ ले जाता है, उपर एली और बैद बच्चों के लिए परेशान हो रहे थे, लेकिन सभी बच्चे सही सलामत उपर आ जाते है, तब डैनी उस किताब को और सीडियो को अपने रून में ले जाता है, एली भी लॉन्री के काम से लिफ्ट से नीचे जा रही थी, डैनी को उस किताब को पढ़ना था, और वो उस किताब को अपनी बहन ब्रिजिट के सामने खोलने की कोशिश करता है, किताब कुछ नुकिले दातों से बंग थी मानो वो किताब ना होकर किसी शैतान का मुह हो तभी किताब को खोलने की चक्कर में डैनी की उंडली कट जाती है और उसका खून किताब पर गिर जाता है जिसको ये किताब सोक लेती है और खुल जाती है किताब में आजीबो गरीब ड्रोइंग्स बनी थी जो की देखने में काफी दरावनी लग रही थी ब्रिजेट डैनी को पन्ने पलटने से रोकती है लेकिन डैनी उसकी एक नहीं सुनता और सीडीज को एक-एक करके सुनने लगता है जहां पहली सीडी में एक प्रिस्ट इस किताब के बारे में बताता है कि ये किताब नरूटो डैमोंटो की तीन किताबों में से एक है जिसे बुक ओफ डेथ कहा जाता है प्रीस्ट ने अपने साथियों के साथ मिलकर इसे ट्रांसलेट करने की कोशिश की थी ताकि वो काली अंधेरी दुनिया के राज जान सके इसके बाद दैनी दूसरी सीडी लगाता है जिसमें किताब में क्या है वो बताया जाता है तभी रिकॉर्ड अचानक ही डैमोनिक आवाज में आने लगते हैं और दैनी डर के उन्हें रोकने लगता है वो काफी कोशिश करता है पर वो रूपते ही नहीं जिसके बाद दूसरी और लिफ्क में एली को वही डैमोनिक एंटिटी पोजेस कर लेती है जो की बहुत भयानक और दर्दनाक थी वो एली के हाथ पैर को बांद कर उसकी हर एक हटी को तोड़ देती है और बहुत दर्द देती है तभी उनके फ्लो की लाइट भी चली गई थी हालाकि सभी तरफ की लाइट थी डैनी ये देखकर हैरान था कि ये किताब अपने पनने खुद बाखुद ही पलट रही थी यानि कि यहीं से शुरू होने वाला था इस किताब का खौफ़नाक खूनी खेल शुरू एली जिसके बाद उपर आती है जिसके मिजाज कुछ ठीक नहीं लग रहे थे एली सीधा किचन में जाती है और कच्चे अंडो को पैन में पकाने लगती है जब बैथ और बाकी बच्चे उससे बात करने आते है तो वो अजीब तरीके से बाते करती है और खौफ़नाक तरीके से हस्ती है जिसे देख सभी डर जाते है जिसके बाद अचानक वो होश में आती है और कहती है कि वो मेरे अंदर है मुझे बचाओ एली बहुत उल्टिया कर देती है और वहीं गिर जाती है डैनी और बैथ उसे हॉस्पिटल ले जाने की कोशिश करते हैं लेकिन लिफ्ट में जाने से वो डर रहे थे साथ ही भूकम की वजह से बिल्डिंग की सीरिया भी तूट चुकी थी एली को मरा समझ कर वो उसे रून मे बैट पर लिटा देते हैं जिसके बाद उनके पढ़ोसी गैब्रियो और मिस्टर फोंडा बिल्डिंग से बाहर जाने का कोई रास्ता खोजने में लग जाते हैं और बैथ अपनी डेट सिस्टर के पास बैठी थी और एली की मौत पर दुख थी तभी उसे एली का ही फोन आ बैठ जाती है जब उसे बैठ छूती है तो वो बहुत ज्यादा गर्म थी जिस कारण वो एली को बार्थ टब में डाल देती है लेकिन तभी एली दीवार पर चड़कर जोर से चिलाने लगी थी जिससे बाकी सभी लोग बेहोश होने वाले थे लेकिन वो बच गए साथ ही बार्थ टब का पानी भी उबलने लगा एली आब एक-एक कर सभी पर हमला कर देती है और अपनी ही बेटी ब्रिजिट पर हमला कर उसके चहरे पर एक धाव मार देती है लेकिन वो किसी तरह से उसे धक्का देकर बच जाती है जहां मूवी का सब से हौरर सीन दिखाया जाता और उसके पढोसी के मूह में फेक देती है जहां मौके का फाइदा उठा कर बैथ अपार्टमेंट का दर्वाजा बंद कर देती है और एली बाहर ही रह जाती है जब वो दर्वाजे के की होल से बाहर देखते हैं तब एली को पोजेज करने वाले शैतान ने सभी को मार डाला और सभी की खौफनाक चीकों से पूरा फ्लोर बूंज उठा मिस्टर फॉंडा गन से एली को शूट कर देते हैं लेकिन वो उसे भी मार देती है ब्रिजेट अपने भाई डैनी से कहती है कि ये सब उसी किताब की वजह से हो रहा है बैथ तब उन्हें आपस में लढने से र उने लगी उसका घाव अजीब हो चुका था उसके मुह और काननाक से काला लिक्विड निकल रहा था और वो कीले उगल देती है असलियत में वो एक देड़ आय बन चुकी थी और वो भी पोजेस हो चिकी थी जहां एली ने दिये घाव की वजह से वो ऐसे बनती जा रही थ ब्रिजेट पुरी तरह से देमोन के कंट्रोल में आठ चुकी थी और वो बैत के पेर की खालचीज ग्रेडर से निकालने लगी लेकिन किसी तरह से बैत वहाँ से बचके भाग जाती है फिर वो डैनी और कैसी पर हमला करती है लेकिन केसी अपनी चड़ी ब्रिजेट के सिर क क्यार पार कर देती है जिस से वो नीचे गिर जाती है बैत और केसी सोच रहे थी कि ये सब उनके साथ आखिर हो क्या रहा है सेफटी के लिए डैनी ब्रिजएट को बैद से बांध देता है जिसके बाद डैनी उस किताब के बारे में सब कुछ बैत को बता देता है और सीडियो उसे सुधारना आता है, वो जल्दी से डैनी के रूम में जाकर तीसरे सीडी के रिकॉर्ड को सुनने लगी, वही ब्रिजेट उठ खड़ी हुई, और एर डक के रास्ते एली भी घर में घुस गई, बैथ को रिकॉर्ड सुनके पता चलता है, कि आखिर ये सब उनके साथ क्या हो रहा है, जिसके बाद खुलती है इस शैतानी किताब की असलियत, असल में ये किताब तीन प्रीस्ट को मिली थी, वो उसे ट्रांसलेट करना चाहते थे, लेकिन उन्हें इस किताब की काली शक्तियों के बारे में पता नहीं था, क्योंकि ये एक डैमोनिक किताब थी, और क काफी देर हो चुकी थी, और यही उनकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि इन डैमोन्स को मारा नहीं जा सकता था, ना ही खत्म किया जा सकता था, बलकि बस कैद किया या फिर इन से दूर भागा जा सकता था, और इसी कारण उन्होंने इस किताब को, इस बिल् दैनी खुद को बचाने के लिए उसे जला देता है, जिससे ब्रिजेट भी नीचे गिर गई थी, एली भी एर डख से कमरे में पहुँचकर बैत पर हमला करती है, पर वो नाकाम होती है, अब केसी और बैत ही जिंदा बचे थे, डैनी जक्मी हालत में वहाँ आकर मारा जाता है, केसी छुप जाती है, लेकिन एली बैत को मारने आती है, तब दैमोन को पता चलता है, कि बैत प्रेगनेंट है, और उसके पास लेने के लिए दो सोल्स है, वो काफी खुश था, लेकिन बैत मौका देख सीजर लेकर एली के मुह में घुसा देती है, जिसके कारण कुछ स पॉंडा की गन से वो फायर एक्जिट को तोड रहे थे, तब ही वहाँ आवाज सुनकर एली आ जाती है, और गोली सीधा उसके पैरों में लगती है, जिससे उसका एक पैर खत्म हो जाता है, साथी हाथ भी, फिर भी एली केसी को अपनी चिकनी बातों में फसाने की कोशिश करती है, पर वो नहीं मानती, एक एक करके उस फ्लोर के सभी लोग मारे गए थे, और सभी डाक आय में कनवर्ट हो चुके थे, जिसके बाद कैसी और बैथ लिफ्ट से भागने लगते हैं, दुसरी तरफ एली के जिस्म से सभी लोगों के हाथ और पैर जुडने लगे थे, जिससे लिफ्ट में खून भरता जा रहा था, और बुक ओफ देफ खुद अपने एक पेज पर आती है, जहां कई सारे हाथ पैरो वाले डैविल को हम देखते हैं, इसी क्रियेचर में एली बदल चुकी थी, और लिफ्ट जैसे ही नीचे पहुचती है, तब ओवर लोड की वजह से वो अचानक खुलती है, तब उसमें से धेर सारा खुन बाहर आता है, वो दोनों ही किसी तरह इससे भी बचके भागते हैं, और कार लेके बिल्दिंग से बाहर निकलने लगे, लेकिन दरार में कार फस जाती है, जो की भूकम्प की वजह से बनी थी, तब ही एली अ उसे डाल कर उसकी बॉडी का पूरा चुरा बना देती है, और एक साथ उसका पूरा परिवार खत्म हो जाता है, इसके बाद वो दोनों वहां से निकल जाते हैं, लेकिन अभी मूवी का एंड नहीं हुआ था, जिसके बाद वहीं अगले सीन में दिखाया जाता है, कि एक ल दोस्तों के साथ भूमने निकल पड़ी, वहां वो भी पोजेस होकर सभी को बेरहमी से मार देती है, और ये तो बस शुरुवात थी, क्योंकि इस डेमोन की बस बोडी खत्म हुई थी, ना कि शैतानी आत्मा, जिसे खत्म कर पाना नामुम्किन ही है, और यही इविल डेथ पार्ट वन मूवी का एंध होता है, आगे क्या होगा जानेंगे अगले पार्ट में, फैंक्स फॉर वाचिंग